दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है आपका एक बार फिर से आपके अपने ही चैनल Crick Bolly पर, जहां दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं साल 1990 में रिलीज हुई तीन बड़ी फिल्मों के बारे में। Mithun Chakraborty और अमिताभ बच्चन साहब की अग्निपथ, आमिर खान की दिल और इसी के साथ साथ हम बात करेंगे सनी देओल की घायल फिल्म के बारे में। इन तीनों फिल्मों के बॉक्स ऑफिस कलेक्शन के बारे में, बजट के बारे में और साथ ही साथ आपको यह भी बताने वाला हूं कि इन तीनों फिल्मों में किस फिल्म ने सबसे ज्यादा अवार्ड जीते थे, किस फिल्म को कितने नॉमिनेशन मिले थे और किस फिल्म ने सबसे ज्यादा अवार्ड जीते थे। बात करेंगे इसी के बारे में, तो बस आप इस वीडियो के साथ बने रहिएगा। तो चलिए दोस्तों जल्दी से वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं और सबसे पहले बात करते हैं फिल्म अग्निपथ की। तो दोस्तों जैसा कि हम सभी जानते हैं कि अग्निपथ साल 1990 की कुछ पसंदीदा फिल्मों में से एक है, यानी कि ये फिल्म दर्शकों को बेहद पसंद आती है और साल 1990 की चौथी सबसे ज्यादा कमाई करने वाली फिल्म थी ये। इस फिल्म में हमें अमिताभ बच्चन, माधवी और Mithun Chakraborty अहम किरदारों में नजर आए थे। फिल्म को डायरेक्ट किया था मुकुल आनंद ने और तकरीबन 4 करोड़ रुपए के बजट में बनी इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस इंडिया पर 6 करोड़ रुपए कमाए थे और पूरे वर्ल्ड में 10 करोड़ रुपए कमाए थे और यह फिल्म बॉक्स ऑफिस पर सेमी हिट साबित हुई थी। तो दोस्तों अब अगर बात की जाए अग्निपथ फिल्म के अवार्ड की, तो आपकी जानकारी के लिए मैं आपको बता दूं कि अग्निपथ फिल्म को टोटल 3 अवार्ड मिले हैं, जिसमें से 2 Filmfare अवार्ड है और एक नेशनल अवार्ड है। Filmfare अवार्ड में Mithun Chakraborty ने जीता था बेस्ट सपोर्टिंग एक्टर के तौर पर Filmfare अवार्ड। इसके अलावा रोहिणी हतागंडी को बेस्ट एक्ट्रेस के तौर पर Filmfare अवार्ड दिया गया था। अब अगर बात करें नेशनल अवार्ड की, तो नेशनल अवार्ड मिला था अमिताभ बच्चन साहब को फॉर बेस्ट एक्टर के लिए। तो अग्निपथ फिल्म ने टोटल जो अवार्ड जीते थे वो 3 अवार्ड जीते थे। चलिए अब बात कर लेते हैं घायल फिल्म के बारे में। तो दोस्तों जैसा कि हम सभी जानते हैं कि फिल्म में हमें नजर आए थे अमरीश पुरी, मीनाक्षी और सनी देओल। फिल्म को डायरेक्ट किया था राजकुमार संतोषी ने और तकरीबन 2.5 करोड़ रुपए के बजट में बनी इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस इंडिया पर 9 करोड़ रुपए कमाए थे और पूरे वर्ल्ड में 22 करोड़ रुपए कमाए थे और फिल्म बॉक्स ऑफिस पर ब्लॉकबस्टर साबित हुई थी। तो दोस्तों अब अगर बात की जाए Filmfare Awards और National awards की, यानी कि टोटल कितने अवार्ड मिले फिल्म घायल को, तो घायल फिल्म को 8 अवार्ड मिले थे, जिसमें से 7 Filmfare अवार्ड थे और एक नेशनल अवार्ड था। तो अब यहां पे अगर Filmfare अवार्ड की बात की जाए तो बेस्ट फिल्म के लिए Filmfare अवार्ड दिया गया था फिल्म घायल को। इसके अलावा best actor Filmfare award Sunny Deol को मिला था। Best director Filmfare award मिला था राजकुमार संतोषी को और best cinematographer colour Rajan Kothari को। बेस्ट एडिटिंग के लिए Filmfare अवार्ड मिला था VN माइकर को और best art director Filmfare award मिला था नीतीश रॉय को और best story Filmfare award मिला था राजकुमार संतोषी को। और अगर बात की जाए नेशनल अवार्ड की, तो नेशनल अवार्ड मिला था सनी देओल को best jury actor national award.
तो यहां पे टोटल 8 अवार्ड जीते फिल्म घायल ने। इसके अलावा अब अगर बात की जाए दिल फिल्म की, तो दोस्तों दिल फिल्म रिलीज हुई थी 22 जून 1990 में। आमिर खान, माधुरी दीक्षित, अनुपम खेर इस फिल्म में हमें अहम किरदारों में नजर आए थे। फिल्म को डायरेक्ट किया था इंद्र कुमार ने और तकरीबन 2 करोड़ रुपए के बजट में बनी इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस इंडिया पर 10 करोड़ रुपए कमाए थे और पूरे वर्ल्ड में 17 करोड़ रुपए कमाए थे और फिल्म बॉक्स ऑफिस पर ब्लॉकबस्टर साबित हुई थी। तो दोस्तों साल 1990 की सबसे ज्यादा कमाई करने वाली फिल्म थी दिल। घायल दूसरे नंबर पर थी और अग्निपथ चौथे नंबर पर थी। तो दिल फिल्म के अगर अवार्ड की बात की जाए तो इस फिल्म को नॉमिनेशन तो 8 मिले थे, लेकिन इस फिल्म ने सिर्फ एक अवार्ड जीता है और वो अवार्ड था माधुरी दीक्षित को ये फिल्मफेयर की तरफ से अवार्ड दिया गया था बेस्ट एक्ट्रेस के तौर पर। तो दिल फिल्म ने सिर्फ एक अवार्ड जीता है। तो यहां पे साल 1990 की जो फिल्म थी घायल सनी देओल साहब की, इस फिल्म के लिए सबसे ज्यादा अवार्ड जीते गए। और दोस्तों एक बात और मैं आपको बताता चलूं कि इसमें धर्मेंद्र साहब ने भी घायल फिल्म के लिए